दोस्तों, अजगंध के वैसे तो काफ़ी नुस्खे हैं, परंतु इसका एक बहुत ही अच्छा प्रयोग मैं आपको बताता हूँ। इस औषधि की एक खास बात है कि यह घाव को इस तरीके से भरती है मानो जैसे वहाँ पर घाव था ही नहीं। तो नमस्कार दोस्तों, बाबा आयुर्वेदा में आप सभी का स्वागत है। और आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे औषधि के पौधे के बारे में। इसे डोकंटी और पंपीलू के नाम से भी जाना जाता है। हमारी भाषा में इसे अजगंध के नाम से जाना जाता है। आपकी भाषा में किस नाम से जानते हैं, कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। अजगंध का यह पौधा सारे भारतवर्ष और गर्म देशों में पाया जाता है। इसकी मेन शाखा सीधी होती है और नीचे से काफ़ी साइड से शाखाएं निकलती है। इसके पत्ते आमने सामने दिल के आकार के और कंगूरेदार होते हैं। इसके सारे पौधे पर रुए रहते हैं। इसके पत्ते हल्के मोटे दलदार होते हैं। इसके जो पुष्प होते हैं बड़े ही सुंदर और बैंगनी रंग के आते हैं। दोस्तों, इस औषधि के पौधे को, जिसे हमारी भाषा में अजगंध के नाम से जानते हैं, इसे जंगली पुदीना के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि अगर आप इसके इस पत्ते को तोड़ेंगे और सूंघेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें पुदीने जैसी महक आती है। दोस्तों, अजगंध के वैसे तो काफ़ी नुस्खे हैं, परंतु इसका एक बहुत ही अच्छा प्रयोग मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको कहीं से कट जाए, छिल जाए और खून ज़्यादा निकले और उसके बाद घाव हो जाए या अन्य किसी प्रकार का घाव हो, तो उसमें आपको क्या करना है, इसके पत्ते तोड़ लेने हैं इस प्रकार से और इन्हें कुचल कर, इन्हें अर्थात पीस कर उस घाव पर लगा देना है। इससे जो खून बह रहा है वह जल्दी बंद हो जाएगा। और अगर आप इसे किसी भी तरह के घाव पर लगाते हैं तो घाव वहाँ से बहुत जल्दी भर जाएगा, साफ हो जाएगा। ये इस औषधि की एक ख़ास बात है कि यह घाव को इस तरीके से भरती है, ठीक करती है, मानो जैसे वहाँ पर घाव था ही नहीं। तो दोस्तों, ये थी अजगंध की एक ज़रूरी जानकारी जो कि मैंने आपके साथ शेयर की। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। इसी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं इसी प्रकार की जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।